Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 27th of April 2024. तो गाइस आज है तारीख 27 अप्रैल 2024 और है सैटरडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट न्यूज़पेपर को। कंप्लीट न्यूज़पेपर को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। नाउ हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है कलेसर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को कहाँ पर है एग्जैक्टली लोकेटेड। इसको अच्छे से मैप में देखना, देन उसके बाद आकर नीचे कॉमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2016 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पे हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, ये अक्सर न्यूज़ में देखने को मिलता है, ये क्या है? Option number A, a division of World Health Organization, या ऑप्शन नंबर बी एक नॉन गवर्नमेंटल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, या ऑप्शन नंबर सी एक इंटर गवर्नमेंटल एजेंसी है जिसको यूरोपियन यूनियन स्पॉन्सर करता है, या फिर ऑप्शन नंबर डी एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है यूनाइटेड नेशन की। तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूं। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहां से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहां पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। तो दोस्तों कल आपने इस न्यूज़ के बारे में सुन ही लिया होगा, पढ़ लिया होगा, बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी यहाँ पर आ चुके हैं, वीडियोस भी आपने देखे होंगे। तो पूरा मामला क्या है ज़रा इसको डिटेल से आज हम समझेंगे। दोस्तों व्हाट्सएप जो है वो लगातार कल से न्यूज़ में बना हुआ है, ट्रेंड पर भी चल रहा था हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर। व्हाट्सएप ने दिल्ली हाईकोर्ट में बोला कि हम भारत से चले जाएंगे अगर हमें ये नियम फॉलो करने पर मजबूर किया तो। तो यहीं पर एक प्रश्न उठ रहा था, क्या भारत वाकई में यहाँ पर कह सकते हो कि व्हाट्सएप को बंद कर देगा या व्हाट्सएप इंडिया से चला जाएगा? तो उसके पीछे का रीज़न क्या है, ये कौन से नियम की बात कर रहे हैं दोस्तों, चलो मैं आपको इसके बारे में थोड़ा सा समझाता हूँ। हुआ ये, साल 2021 में एक रूल लेकर आया गया था, आपने इसके बारे में ज़रूर से पता होगा, जिसका नाम है आईटी रूल्स। कई बार मैंने आपको पढ़ा रखा है। अगर हम इस आईटी रूल का पूरा नाम देखें तो नाम है information technology intermediary guidelines and digital media ethics code rules 2021। तो 2021 में दोस्तों सरकार ये नियम लेकर आई, ठीक है। तो इस नियम को फॉलो करने के लिए व्हाट्सएप से बोला गया। अब क्या होता है, व्हाट्सएप ने जो है मना कर दिया। इस नियम में क्या फॉलो करने के लिए बोला गया वो भी बताऊंगा, थोड़ा सा वेट करो वरना फिर सारा ट्विस्ट जो है वो खत्म हो जाएगा। तो व्हाट्सएप से बोला गया ये फॉलोज आपको करने हैं सारे के सारे रूल्स। व्हाट्सएप ने बोला नहीं, हमसे यहाँ पर नहीं हो पाएगा। हुआ क्या कि व्हाट्सएप के अगेंस्ट में कई सारी पिटीशन अलग अलग हाई कोर्ट्स के अंदर में डाली गई।
वो सारी की सारी पिटीशन इकट्ठी होती हैं दिल्ली हाई कोर्ट में। अब दिल्ली हाई कोर्ट दोस्तों इस केस की सुनवाई कर रहा था थर्सडे को। तो थर्सडे में इस केस की सुनवाई करते करते ही यहाँ पर जो व्हाट्सएप को डिफेंड कर रहे थे लॉयर, वो यहाँ पर दिल्ली हाई कोर्ट में बोलते हैं कि भाई एज अ प्लेटफॉर्म हमें एनक्रिप्शन तोड़ने के लिए बोला जा रहा है। अब ये एनक्रिप्शन क्या है? तो दोस्तों जब भी आप व्हाट्सएप यूज़ करते हो तो वहाँ पर क्या लिखा होता है, जो भी आप मैसेज कर रहे हो ये एंड टू एंड एनक्रिप्टेड है। एंड टू एंड एनक्रिप्टेड का मतलब यह है कि जो भी आप अपने दोस्त या किसी से भी बात कर रहे हो व्हाट्सएप पर, वो इन्फॉर्मेशन आप और उस व्यक्ति के बीच में ही रहेगी, उसको कोई नहीं देख सकता। इवन व्हाट्सएप भी यहाँ पर उस इन्फॉर्मेशन को स्टोर नहीं करता। यह है आपका एंड टू एंड एनक्रिप्शन, यानी कि आपकी प्राइवेसी रखी हुई है, आप सिक्योरिटी से पूरी तरह से सारी बातचीत कर सकते हो, आपके उस इन्फॉर्मेशन का कहीं पर भी कोई ऐसा लीक नहीं होगा या व्हाट्सएप भी आपकी ये इन्फॉर्मेशन नहीं रखता है, नहीं स्टोर करता है। ये एंड टू एंड एनक्रिप्टेड का पूरा का पूरा आप कह सकते हो कॉन्सेप्ट हो गया। अब हुआ क्या, व्हाट्सएप ने बोला कि हमसे बोला ये जा रहा है 2021 के इस नियम को फॉलो करते हुए कि हमें एंड टू एंड एनक्रिप्शन वाला जो ये पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट है ये तोड़ना पड़ सकता है। अब ऐसा यहाँ पर व्हाट्सएप क्यों बोलता है? क्योंकि दोस्तों सरकार ने इस 2021 के नियम के तहत यहाँ पे व्हाट्सएप से ये बोला था कि भाई आपको अपने मैसेजेस देखने होंगे। कहने का मतलब है कि देखो कई बार क्या होता है, बहुत ज़्यादा फेक इन्फॉर्मेशन फैल जाती है सब जगह पर, और अगर कोई ऐसी फेक इन्फॉर्मेशन है जिसकी वजह से दंगा हो रहा है या दंगा होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, दुकानें वगैरह सब बंद हो जाती हैं, इकॉनमी के ऊपर एक बहुत बड़ा असर पड़ रहा है, और वो सारी चीज़ें शुरू हुई थी केवल और केवल एक फेक मैसेज की वजह से जो व्हाट्सएप पर फैल रहा था। तो सरकार ने बोला इस प्रकार के मैसेज जो हमारे लिए खतरा है, हमारे नेशनल सिक्योरिटी के लिए खतरा है, इस प्रकार के मैसेज की शुरुआत किसने की? सबसे पहला मैसेज व्हाट्सएप प्लेटफॉर्म पर किसने डाला, बस खाली हमें उसका पता चाहिए। ये बात यहाँ पे व्हाट्सएप से बोला गया। अब व्हाट्सएप को इसके लिए सारा डेटा खंगालना पड़ेगा, हर एक व्यक्ति की इंफॉर्मेशन स्टोर करके रखनी पड़ेगी सालों साल तक। हो सकता है भाई दंगा हो रहा हो तो सरकार बाद में मांगे कि भाई बताओ दो साल पहले ये मैसेज किसने फैलाया था, ये किसने किया था, कहाँ से इसकी शुरुआत हुई, बस खाली इसका पता चलना हमें ज़रूरी है। ये बात गवर्नमेंट ने बोला। हम ये नहीं कह रहे व्हाट्सएप से कि सारा डेटा दो, हर एक व्यक्ति का इन्फॉर्मेशन दो, नहीं, आप सारा डेटा सिक्योर करके रखो। लेकिन जब बात आएगी देश की सिक्योरिटी के ऊपर में, नेशनल सिक्योरिटी के ऊपर में, दंगे रोकने की बात आएगी, तो दोस्तों यहाँ पर सरकार ने बोला कि आपको ये मैसेज देखना होगा और इसकी शुरुआत कहाँ से हुई है सब फेक इन्फॉर्मेशन की, वो हमें बतानी होगी। व्हाट्सएप यहाँ पर बोलता है कि देखिए हम ये काम नहीं कर सकते, ये काम हमारी जो प्राइवेसी वाला कॉन्सेप्ट है इस नियम को पूरी तरह से वॉयलेट करता है।
व्हाट्सएप ने बोला कि देखिए इसके लिए हमें बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी भी झेलनी पड़ सकती है। अगर हम इस चीज़ को फॉलो करते भी हैं, वैसे तो नहीं कर पाएंगे, अगर फॉलो करते भी हैं तो इससे दिक्कत यह है कि बहुत परेशानियां होंगी, हमें सालों साल का डेटा स्टोर करके रखना होगा और ये दुनिया में किसी भी देश में हमने नहीं किया तो इंडिया पहला देश होगा जिस वजह से हम ये काम नहीं कर पाएंगे। ये बोलते हुए व्हाट्सएप ने दिल्ली हाई कोर्ट को बोला अगर कोई फोर्स हमारे ऊपर लगाया जाता है, ज़बरदस्ती की जाती है, then we will leave India. ये बात यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है। और दोस्तों बात यह है कि 2021 का जो यह नियम है ये केवल व्हाट्सएप के लिए नहीं है, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम के लिए भी है कि आपको भी ये फॉलो करना होगा। जो ये फेक इन्फॉर्मेशन है ये सबसे पहले आपके प्लेटफॉर्म पे कहाँ से आई है उसका पता ज़रूर से देना होगा। ये काम आप कर सकते हो और इतना काम करने में कोई इतना रिस्क नहीं है, ऐसा यहाँ पर गवर्नमेंट ने बोला है। क्योंकि जो ये आपके IT rules हैं इसका रूल नंबर चार क्लॉज टू जो है वो यही मेंशन करता है कि भैया जो भी ऐसे काम हैं जो इलीगल है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, तो उसके बेसिस पर हमें ये इन्फॉर्मेशन निकालना ज़रूरी है। जो उस इन्फॉर्मेशन का ओरिजिनेटर होगा, जहाँ से शुरुआत हुई होगी, उसको पता लगाना हमारा एक मेन काम होगा। तो ये ऑलरेडी नियम के अंदर में मेंशन कर रखा है। तो सरकार ने यही बोला है। सरकार का क्या स्टेटमेंट आया? सरकार ने बस खाली यही जोर दिया है कि भाई ये हार्मफुल कंटेंट तो हमें टैकल करना ही है, ऑनलाइन सेफ्टी के लिए भी, और भी कई सारे सिचुएशन है, ये आपको भी समझना होगा। हम नहीं कह रहे आपसे सारा इन्फॉर्मेशन दो, सारा डेटा दो, हम केवल देश की सिक्योरिटी के लिए, पब्लिक ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए ही यहाँ पर ये काम कह रहे हैं। तो प्लीज़ इस चीज़ को यहाँ पे आपने फॉलो करना होगा। अब दोस्तों प्रॉब्लम तो आ रही है, देखते हैं आगे क्या होता है। क्योंकि दोस्तों अगर आप एक तरफ ये भी सोचो कि व्हाट्सएप एक ऐसा एप्लीकेशन है जो आजकल हर एक व्यक्ति के मोबाइल फ़ोन में होगा, है ना। हर कोई व्यक्ति, बहुत कम होंगे जो इसका यूज़ नहीं कर रहे हैं, अदरवाइज सभी यूज़ कर रहे होंगे। एक समय ऐसा था जब मैसेज वगैरह सेंड करने के लिए आपको क्या करना पड़ता था, एसएमएस का इस्तेमाल करना पड़ता था। आज बहुत सारे लोग दुनिया भर में कनेक्टेड हैं व्हाट्सएप के माध्यम से, वहाँ से वीडियो कॉल हो जाती है, आपके मैसेजेस हो जाते हैं, बहुत सारा यहाँ पर फ़ायदा व्हाट्सएप का लोगों को देखने को मिला। तो हर एक व्यक्ति के पास में एप्लीकेशन है। और दूसरी बात दोस्तों, इंडिया सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन वाला देश है। पता है इंडिया से सबसे ज़्यादा यूज़र्स हैं व्हाट्सएप के। यहाँ पे बोला जा रहा है भारत में लगभग इस एप्लीकेशन के 900 मिलियन से ज़्यादा यूज़र्स हैं। तो व्हाट्सएप इतनी आसानी से इंडिया छोड़कर चले जाए ये भी बहुत मुश्किल है, इसके लिए बहुत कुछ झेलना पड़ सकता है इस कंपनी को। बाकी देखते हैं आगे क्या चीज़ें होती हैं, क्या अपडेट्स आते हैं, जो भी अपडेट्स आएंगे वो आपके सामने मेंशन किए जाएंगे। चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल भी एग्जामिनेशन के लिए बहुत रेलिवेंट है। आज के न्यूज़पेपर में पेज नंबर फाइव पर प्रेजेंट है, जिसको आप जीएस पेपर नंबर, अच्छा ये पॉलिटी नहीं, जीएस पेपर नंबर थ्री, आप इकोनॉमी से भी आप इसको लिंक कर सकते हैं।
पूरा मामला क्या है मैं आपको बताता हूँ। हुआ ये दोस्तों, एक स्टडी हुई और उस स्टडी के दौरान ये बताया गया कि जो सोलर रेडिएशन है, सूर्य से आने वाली ऊर्जा है, उस ऊर्जा का इस्तेमाल करके सोलर पैनल का यूज़ करके हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बनाते हैं, बिजली बनाते हैं, है ना। इसी को तो रिन्यूएबल एनर्जी बोल रहे हैं। रिन्यूएबल एनर्जी क्या है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो फॉसिल्स वगैरह है वो हमें जलाने नहीं पड़ रहे, कोयला नहीं जला रहे, तो इससे प्रदूषण नहीं हो रहा, पोल्यूशन नहीं हो रहा। हम सीधा यहाँ पर सोलर एनर्जी का इस्तेमाल कर रहे हैं, सूर्य की जो ऊर्जा है उसको इस्तेमाल कर रहे हैं सोलर पैनल लगाकर, जिससे कि यहाँ पर उसी ऊर्जा से हम बिजली बना पाएँ। इसी को यहाँ पर हमने सोलर एनर्जी बोला। लेकिन दोस्तों एक स्टडी हुई है हमारे इंडियन मेट्रोलॉजिकल साइंटिस्ट्स के थ्रू, उनका कहना यहाँ पर यह है कि जो क्वांटिटी है सोलर रेडिएशन की जो देश में अवेलेबल है वो आज के समय पर ज़्यादा बढ़िया नहीं है। जिस तरीके से पहले सोलर रेडिएशन हमको मिल रहा था वैसा सोलर रेडिएशन नहीं मिल पा रहा, और अगर सोलर रेडिएशन नहीं मिलेगा, यही ऊर्जा, ये किरणें हमको नहीं मिलेंगी सही तरीके की, तो इससे हम लोग कैसे इलेक्ट्रिसिटी बना पाएंगे, क्योंकि सोलर पैनल भी सही तरीके से काम नहीं करेगा। सिंपल सी बात है। और इस पूरे मुद्दे को दोस्तों यहाँ पर बोला है कि एक अलार्मिंग सिचुएशन है हमारे लिए, इसके ऊपर हमें काम करना ज़रूरी है। यहीं पर साइंटिस्ट बोलते हैं जिस तरीके से पोल्यूशन बढ़ रहा है, एरोसोल का लोड बढ़ रहा है, fine particles, carbon emission, fossil fuel burnings, ये सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर्स है जिसकी वजह से जो ये सोलर रेडिएशन है, सूर्य की किरणें हैं, वो इस तरीके से नहीं आ रही हैं कि भाई सोलर पैनल हमारे बढ़िया तरीके से उसका यूज़ करके बिजली बना सकें। जो एरोसोल्स है दोस्तों वो हमारे सनलाइट को एब्जॉर्ब कर रहे हैं, जो ऊपर सन की हीट है उसको वो एब्जॉर्ब कर रहे हैं, उनको ही डिफ्लेक्ट कर रहे हैं। तो सही तरीके से जिस तरीके एनर्जी हमें मिल रही थी वो अब नहीं मिल पा रही है, वो सारा का सारा जो पोल्यूशन है, डस्ट है, वो सोख रहा है उस एनर्जी को। तो अगर वो एनर्जी नहीं मिलेगी तो दिक्कतें होंगी, जो सनलाइट है वो एफिशिएंट तरीके से इस्तेमाल नहीं हो पाएगी, क्योंकि जब अच्छी तरीके की सनलाइट नहीं होगी तो ऑब्वियस सी बात है सोलर पैनल कैसे वो उसको कह सकते हो कि इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करेंगे। तो इस स्टडी के अंदर में जो साइंटिस्ट है वो यहाँ पर ये भी मेंशन करते हैं, हमने इस रेडिएशन को देखा, हमने देखा कि कई सारी जगह पर ये रेडिएशन 2019 के कंपैरिजन में अभी बहुत कम हो चुका है, वो एफिशिएंसी कम हो चुकी है। और वो एफिशिएंसी कहाँ कहाँ पर कम देखने को मिल रही है? अहमदाबाद, चेन्नई, गोवा, जोधपुर, कोलकाता, मुंबई, नागपुर, न्यू दिल्ली, पुणे, शिलोंग, थिरुवनंतपुरम, विशाखापट्टनम, ये वो रीजन है दोस्तों जहाँ पर ऑलरेडी ये पोटेंशियल जो है सोलर एनर्जी का वो कम हो चुका है। और भारत के सबसे बड़े बड़े सोलर पार्क आज के समय पर, जैसे आपको पता हो गुजरात में लोकेटेड है, राजस्थान में लोकेटेड है, है ना, कई सारे शहर इन राज्यों के आपको देखने को मिलेंगे, यहाँ पर भी सोलर एनर्जी का पोटेंशियल कम होता हुआ देखा गया है, रिकॉर्ड किया गया है।
बाकी हमारा टारगेट है कि हम बहुत सारी एनर्जी प्रोड्यूस करें, बट अगर इस सिचुएशन ऐसी होगी तो ये डिफिकल्ट है, क्योंकि इंडिया का जो एम्बिशियस प्लान है वो क्या है? वो प्लान यह है कि साल 2030 तक इस तरीके से जो रिन्यूएबल एनर्जी है उससे हम 500 गीगावाट तक की एनर्जी को जनरेट करें, इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करें। और अगर ऐसा सिचुएशन रहेगा तो ये हमारे लिए जो टास्क है वो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा, क्योंकि सनलाइट ब्लॉक हो रही है, प्रॉपर तरीके से नहीं पहुंच पा रही है, एफिशिएंट तरीके से नहीं पहुंच पा रही है। वो इस डेटा के अंदर में मेंशन किया गया। आई होप आपको इसके बारे में दोस्तों एक बढ़िया तरीके से क्लैरिटी मिल चुकी है। अब चलिए मैं आपको थोड़ा सा इस आर्टिकल से हट के पढ़ाता हूँ, क्योंकि ये तो वो न्यूज़ है, ये खबर है जो आपको मिल गई है अखबार से, लेकिन एग्जाम के लिए इतना कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। एग्जाम के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो तो इसके पीछे बेसिक डेटा बहुत कुछ जानने की ज़रूरत है। सोलर पैनल्स के बारे में जानेंगे, सोलर पावर के बेनिफिट्स के बारे में जानेंगे, इसमें क्या चैलेंजेस है वो भी जानेंगे। और प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि आज का मेंस का क्वेश्चन जो है वो इसी आर्टिकल के ऊपर बेस्ड है। ठीक है, तो कॉन्टेक्स्ट क्या है दोस्तों कि भाई भारत के अंदर में एग्रेसिव तरीके से जो कह सकते हो कि हमारा रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज हैं उसको हम बढ़ा रहे हैं। इंडिया बहुत सारा पैसा इन्वेस्ट कर रहा है सोलर एनर्जी के ऊपर, विंड एनर्जी के ऊपर में। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसी को देखते हुए एक टारगेट सेट किया कि भाई 2030 तक हम 500 गीगावाट तक की एनर्जी इंस्टॉल कैपेसिटी डेवलप कर लेंगे। लेकिन ये बहुत मुश्किल है भाई, जो प्रॉमिस है उसके हिसाब से वैसे ही हम बहुत ज़्यादा पीछे चल रहे हैं। हम ये चाहते हैं कि जितना भी बिजली का उत्पादन हमारे देश में हो रहा है उसका 60% केवल सोलर एनर्जी से आए, सोलर पावर हो। अब सोलर पावर से ये एनर्जी आएगी मतलब प्रदूषण नहीं हो रहा होगा, क्योंकि आज जो बिजली मिल रही है कोयले को जलाकर वगैरह वगैरह पोल्यूशन करके यहाँ पर मिल रही है। बट इससे क्या होगा, इससे यहाँ पर कोई प्रदूषण नहीं होगा। तो इंडिया बस खाली अपने इसी प्रॉमिस को फॉलो करने में लगा हुआ है कि जो देश की डिपेंडेंसी है, निर्भरता है फॉसिल फ्यूल्स के ऊपर में, कोयले के ऊपर में, ये चीज़ें कम हो और इंडिया जो है ग्रीनर फ्यूचर की तरफ जल्दी से जल्द आगे बढ़े, अपने इन अचीवमेंट्स को पूरा करे। अब बात यहाँ पर यह आती है कि ये जो सोलर एनर्जी है दोस्तों, इसके कई सारे प्रकार के फायदे आपको देखने को मिल सकते हैं। जैसे हम इसको क्या बोलते हैं, ये एक रिन्यूएबल एनर्जी है, है ना भाई। इससे हम कोई रिसोर्सेज को डिप्लीट नहीं कर रहे, खत्म नहीं कर रहे। सूरज रोज उग रहा है, रोज यहाँ पर आप कह सकते हो सूर्यास्त भी हो रहा है, वो एनर्जी हमें बहुत ज़्यादा दे रहा है। तो हम नेचुरल एनर्जी का यूज़ कर रहे हैं इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करने के लिए, अपने कोई रिसोर्स खत्म नहीं कर रहे, कोई प्रदूषण नहीं कर रहे। दूसरा, सोलर एनर्जी बिल्कुल क्लीन सोर्स है, वही मैंने आपको बताया, कोई हार्मफुल एमिशंस वगैरह नहीं हो रहा है। तीसरा, यहाँ पे सोलर एनर्जी कॉस्ट इफेक्टिव है। जो कॉस्ट है दोस्तों पिछले कुछ समय पर सोलर एनर्जी के मामले में वो काफ़ी ज़्यादा कम हुई है, है ना। इसको as a cost effective resource देखा जा रहा है। फिर बात है रिलायबल की, तो सोलर एनर्जी जो सिस्टम है दोस्तों ये रिलायबल भी है, ड्यूरेबल भी है, लंबे समय तक टिक सकता है, ज़्यादा कोई मेंटेनेंस नहीं चाहिए, है ना। सूरज रोज आ रहा है और रोज़ यहाँ पर <laughs> जा भी रहा है, तो बेसिकली यहाँ पर उस लाइट का हम यूज़ कर रहे हैं। प्लस अगर आप देखोगे तो सोलर एनर्जी का दोस्तों हम अलग अलग तरीके से यूज़ कर सकते हैं। इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करने में, हीटिंग के लिए, लाइटिंग के लिए भी यहाँ पे इसका यूज़ किया जा सकता है। जो सोलर एनर्जी सिस्टम है दोस्तों, इसको हम छोटे स्केल पर भी इंस्टॉल कर सकते हैं एनर्जी को जनरेट करने के लिए, है ना। तो बड़े बड़े सेंट्रलाइज्ड सिस्टम के ऊपर डिपेंडेंसी के बजाय हम छोटे छोटे घरों में आप देख पाओगे सोलर पैनल्स लगाकर लोग एनर्जी जनरेट कर रहे हैं आजकल।
तो ये तो होगा इसके फ़ायदे की बात। लेकिन यहीं पर दोस्तों इसी कॉन्सेप्ट के अंदर में कई सारी चुनौतियां भी हमारे सामने। ये काम करना इतना आसान नहीं है जितना देखने में सरल लग रहा है। सोलर एनर्जी में चैलेंजेस क्या हैं, ज़रा उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहली चुनौती है हाई इनिशियल कॉस्ट। भले ही आपने यहाँ पर देखा कि सोलर पैनल जो टेक्नोलॉजी है ये जब नई आई थी तो बहुत महंगी थी, धीरे धीरे करके यहाँ पर चीज़ें अवेलेबल हुई हमारे पास में तो उसका कॉस्ट कम हो गया, लेकिन फिर भी अभी भी जो इंस्टॉलेशन वगैरह है वो बहुत ज़्यादा हाई है, जिसके बाद लोग सोचते ही नहीं है कि यहाँ इसको लगाया जाए, है ना। तो ये भी एक रीज़न है। अभी इनिशियल कॉस्ट स्टार्टिंग के सेटअप करने की कॉस्ट ज़्यादा है दोस्तों, आपको बड़ा खर्चा लगता है अगर ज़्यादा एनर्जी जनरेट करनी है तो। फिर दूसरा चैलेंज है लिमिटेड एक्सेस टू फाइनेंस। अगर कोई सोचता भी है तो यहाँ पर उसके पास में जो फाइनेंस है उसका एक इशू देखने को मिलता है। जो छोटे प्रोजेक्ट्स आपको देखने को मिल जाएंगे, रूरल प्रोजेक्ट्स आपको देखने को मिल जाएंगे, ये भी चैलेंजेस चैलेंजेस बन जाते हैं काफ़ी सारे इंडिविजुअल्स के लिए। तो लोग जो है ना अगर सोचते भी हैं तो फाइनेंस के चक्कर में वो प्रॉपर तरीके से इसमें इन्वेस्ट नहीं कर पाते। तीसरा, इंफ्रास्ट्रक्चर एंड ग्रिड कनेक्टिविटी। भाई प्रॉपर तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर आज के समय पर हमारे पास में प्रेजेंट नहीं है, कई सारे एरियाज में अभी भी ये प्रेजेंट नहीं है, तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रही है सोलर पैनल से उसको यहाँ पर ट्रांसमिट किया जा सके। तो ये भी एक बड़ी दिक्कत है। कई बार आप पार्क लगाते तो बड़े बड़े, वहाँ पर इस तरीके का फैसिलिटी नहीं है कि आप उस एनर्जी को जनरेट करके सेंड कर सको। फिर तीसरी चीज़ है लैंड अवेलेबिलिटी। ये भी एक बहुत बड़ी दिक्कत है दोस्तों। सोलर पैनल्स को लगाने के लिए आपको बहुत बड़ा स्पेस चाहिए होगा, है ना। अगर आप पार्क लगा रहे हो तो बहुत बड़ा पार्क चाहिए होगा, उसके बाद ही आप ढेर सारे सोलर पैनल लगाकर इनफ एनर्जी जनरेट कर पाओगे। अब हम जैसे छत पे भी कई बार लोग रूफ टॉप सोलर पैनल्स लगवा रहे हैं, पता होगा, छत पे भी यहाँ पर उसको उसकी सेटिंग इस तरीके से की जाती है, स्टैंड वगैरह बनाया जाता है जिससे वो थोड़ा सा अपलिफ्ट रहता है, ऊपर की साइड में रहता है, है ना, छत अपनी खाली रहती है, बट वो फिर छत को जो जो छत की सनलाइट है दोस्तों वो यहाँ पर ख़त्म हो जाती है। तो इसके लिए लैंड अवेलेबिलिटी एक मेन प्रॉब्लम आपको देखने को मिल जाती है। फिर बात है maintenance and operation issue. Maintenance जो है सोलर पैनल्स का वो बहुत खतरनाक है। कहने का मतलब अगर आप सोलर पैनल लगवाते हो या फिर अपने कहीं बड़े पार्क में सोलर पैनल लगाए हमने, बहुत बड़ा सोलर पार्क है हमारे पास में, तो उसमें पता है कितना कॉस्ट आएगा। सोलर पैनल्स की लगातार सफाई होनी ज़रूरी है, नहीं तो उस पर डस्ट जमा होगी, उसकी एफिशिएंसी लेवल कम हो जाएगी, एनर्जी जैसी वो जनरेट कर रहा था वो नहीं कर पाएगा और धीरे धीरे करके ये पूरी तरह से डाउन हो जाएगा। तो सोलर पैनल्स को साफ करने के लिए estimated 10 billion gallons of water per year चाहिए होगा। हर साल 10 बिलियन की बात कर रहे हैं, बिलियन गैलन्स ऑफ वाटर चाहिए होगा। ये इतना पानी है जिससे 2 मिलियन लोगों की जो प्यास है वो मिट सकती है, उनको ड्रिंकिंग वाटर मिल सकता है।
तो ये है दोस्तों यहाँ पर डेटा, इतना सारा वाटर का रिक्वायरमेंट है, ये है पहला इशू। दूसरा, आप भी सोच रहे होंगे यार वाटरलेस भी तो कर सकते हैं, किसी कपड़े से साफ कर दें या कोई दूसरी टेक्नोलॉजी हो जिससे यहाँ पर साफ कर दिया जाए, पानी की ज़रूरत नहीं है, बढ़िया सोल्यूशन है। लेकिन आप भी सोचिए जो बहुत बड़ा पार्क है जिसमें इतना पानी लग रहा है, अगर हम वाटरलेस टेक्नोलॉजी को अपनाते हैं तो उसके लिए बहुत सारा लेबर चाहिए होगा, तो ये एक लेबर इंटेंसिव मेथड बन जाएगा। और फिर लेबर्स के साथ साथ दोस्तों जब हम उसको हाथ से करेंगे, ऐसे क्या करेंगे, पानी डाल देंगे, सारी धूल बह आएगी, कोई स्क्रैच नहीं लगा। हाथ से करते हुए दोस्तों यहाँ पर इसमें स्क्रैचेस होने के चांसेस हैं, और जैसे स्क्रैच लगा वैसे इसकी जो एफिशिएंसी है फिर से कम होनी शुरू हो जाएगी, तो वो भी एक बहुत बड़ा इशू है। तो ये कुछ चैलेंजेस हैं सोलर एनर्जी में, बहुत फ़ायदे तो हैं लेकिन इसके ये हो गए इसके आ, कह सकते हो कि चुनौतियाँ। अब बात आती है वे फॉरवर्ड की। भाई हमने देखा फ़ायदे भी हैं नुकसान भी है, तो करें क्या, इसका वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है? तो वे फॉरवर्ड में सबसे पहली चीज़ दोस्तों हमें करना ये होगा, इंफ्रास्ट्रक्चर और इन्वेस्टमेंट को एक्सपैंड करना होगा, ज़्यादा बढ़ाना होगा। भारत को ज़रूरत है कि हम रिन्यूएबल एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर में जो इन्वेस्टमेंट है उसको इंक्रीज़ करें, है ना। जो ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क्स है वो बनाए जाएं, जिससे सोलर एनर्जी को प्रॉपर तरीके से जगह जगह बांट दी जा सके या डिस्ट्रीब्यूट की जा सके। साथ ही साथ में रिसर्च और डेवलपमेंट की ज़रूरत है कि हमें अभी सोलर पैनल्स की शुरुआत है तो इसमें हमें नई नई टेक्नोलॉजीज़ की रिक्वायरमेंट है, और उस वो कैसा है होगा जब हम रिसर्च डेवलपमेंट पर पैसा खर्च करेंगे तब। फिर बात आती है एंकरेजिंग प्राइवेट सेक्टर पार्टिसिपेशन। जो प्राइवेट सेक्टर है दोस्तों वो एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है इसको डेवलप करने में, है ना। प्राइवेट सेक्टर का बहुत बड़ा रिक्वायरमेंट है इस सोलर एनर्जी को इंडिया में डेवलप करने के लिए। सरकार को एक फेवरेबल पॉलिसीज यहाँ पर तैयार करनी होंगी, इंसेंटिव्स क्रिएट करने होंगे ताकि हम प्राइवेट सेक्टर इन्वॉल्वमेंट को बढ़ा सकें, ठीक है। फिर उसके बाद जो ये एनर्जी स्टोरेज सॉल्यूशंस है उसको भी इंप्रूव करने होंगे। कहने का मतलब है अब ऐसा भी ना हो कि यार जो सोलर एनर्जी है, सोलर पैनल है, वो हमने लगा तो लिए, अब कभी हो रहा है कि सूरज जिस दिन नहीं निकला या बादल बहुत ज़्यादा है तो उस दिन तो यार काम नहीं हो पाएगा सही से, उसकी एफिशिएंसी डाउन हो जाएगी। तो हमारे पास में स्टोरेज सिस्टम भी होना चाहिए जिससे जो एनर्जी भर के जनरेट हो रही है जिस समय पर वो स्टोर भी होती रहे। जैसे जब सूरज नहीं चमकेगा तो हम क्या करें, या फिर रात के समय पर वो स्टोर हुई हुई एनर्जी का यूज़ कर सकें। तो हमारे पास में जो स्टोरेज की आज के समय पर कैपेसिटी है वो भी कम है, उसको हमें इम्प्रूव करना ज़रूरी है, है ना। ये बात यहाँ पे बताई जा रही है। तो इंडियन गवर्नमेंट को ये एडवांस्ड एनर्जी स्टोरेज सोल्यूशन के डेवलपमेंट को लेकर सपोर्ट दिखाना होगा, नए जो कह सकते हो डेवलपमेंट से वो यहाँ पे करने होंगे, ठीक है। अब बाकी ये भी है कि दोस्तों कई सारे इनिशिएटिव्स ऑलरेडी उठाए गए हैं सोलर एनर्जी को बढ़िया तरीके से प्रमोट करने के लिए। जैसे सोलर पार्क स्कीम चलाया गया, रूफटॉप सोलर स्कीम चलाया गया, लोग अपने छत पर सोलर पैनल्स लगा सकें उसके लिए यहाँ पर इंकरेज किया गया है। नेशनल सोलर मिशन है, सृष्टि स्कीम है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस है, पीएम कुसुम सुना होगा आपने, कई सारे एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है। किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान, तो पीएम कुसुम योजना जो है दोस्तों ये लाई गई थी ministry of new and renewable energy के माध्यम से, ताकि हम क्या कर सकें, जो सोलर इंस्टॉलेशंस हैं specially off grid solar pumps जो हैं इनको इंस्टॉल कर सकें रूरल एरियाज में। तो ऐसे कई सारे इनिशिएटिव्स जो है दोस्तों यहाँ पर स्टार्ट करे गए हैं जिससे सोलर एनर्जी को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा दिया जा सके। ठीक है ना, फाइनली आते हैं मेंस के क्वेश्चन पर, देखते हैं आपने कितने अच्छी तरीके से किन किन चीज़ों को सुना है। अब वक्त है जो भी आपने सुना है, जो भी पढ़ा है, उसको अच्छी तरीके से मेंस के क्वेश्चन के फॉर्म में आपको इंट्रोड्यूस करना है। तो बात यह है, क्वेश्चन बोलता है what are the major challenges faced by India in promoting and implementing the use of solar energy as a sustainable source of energy. बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ढाई सौ शब्दों में आपने लिखना है कि भाई जो ये सोलर एनर्जी है इसको प्रमोट और लागू करने में भारत क्या क्या चैलेंजेस फेस कर रहा है, ये आपने बताना है। एक बार हिंदी में रीड कर देता हूं ताकि हिंदी माध्यम वाले एस्पिरेंट भी बढ़िया से पढ़कर एक बहुत खूबसूरत सा आंसर लिख के प्रेजेंट कर सकें। तो ऊर्जा के एक स्थायी स्रोत के रूप में सौर ऊर्जा के उपयोग को बढ़ावा देने और लागू करने में भारत के सामने आने वाली प्रमुख चुनौतियां क्या हैं, जरा बताइए ढाई सौ शब्दों में। आंसर लिखने के बाद में कहां पर सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, वहां पर जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education mains group. जैसे आप फुल फॉर्म लिखोगे मेरा टेलीग्राम चैनल मिलेगा, जहां पे ऑलरेडी 78,000 से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। आप भी जुड़कर अपने आंसर्स को लिख कर सबमिट कर सकते हैं। बाकी दोस्तों एक छोटा सा काम और करना है, एटलीस्ट सभी लोगों को दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं। जब आप सभी लोग दो दो आंसर्स को रिव्यू करोगे बहुत सारे फायदे होंगे आपको भी, सामने वाले को भी। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे जो आप उनके नोट्स में से इंक्लूड कर सकते हो अपने आंसर के अंदर में। सामने वाले के आंसर में अगर कोई मिस्टेक होती है तो आप उनको बता सकते हो कि यहाँ यहाँ पर इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है। तो पूरा ग्रुप कोऑपरेटिव वे में चल रहा है, आप भी एक बार विजिट कीजिए। नाउ दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, अगर आप लोग हमारे पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना चाहते हो तो आपके पास में बढ़िया मौका है इसको ज्वाइन करने का। यहाँ पर डेली करंट नोट्स के पीडीएफ वगैरह दिए जाते हैं, जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे हो। ये जो जितना भी डेटा है दोस्तों, ये सभी डेटा आपको एक पीडीएफ के अंदर में कन्वर्ट करके दिया जाता है। एक ऐसा पीडीएफ जो कि प्रिंटेबल फॉर्म का होता है, हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में होता है, जिसका प्रिंट आउट वगैरह निकलवा के पढ़ सकते हो। अदरवाइज ऐसे पढ़ना चाहो तो ऐसे भी पढ़ सकते हो। बाकी इस ग्रुप में सारा पीडीएफ सिक्योर है, कंटेंट सिक्योर है, डेट वाइज पड़ा हुआ है, पुराने पीडीएफ्स भी आपको मिल जाएंगे, क्योंकि बात यहाँ पर एक डेढ़ साल के Current Affairs की है। ठीक है, तो आप उन्हें पीडीएफ कैसे कलेक्ट करोगे, कैसे उसको मैनेज करोगे, सीक्वेंस में लगाने की दिक्कत, वो सब दूर हो जाती है दोस्तों। और ग्रुप को ज्वाइन करने का जो फी पेमेंट है वो भी बहुत मिनिमम है, just four nine nine for the life time access. या जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए तब तक आप इतने अमाउंट में ग्रुप को ज्वाइन करके रख सकते हैं। बाकी दोस्तों गारंटी है कुछ दिनों बाद आपका अमाउंट रिकवर हो जाएगा, आपको खुद महसूस होगा, बट बेनिफिट्स फिर भी मिलते रहेंगे। ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए क्या करना है, व्हाट्सएप पर जाना, यहाँ पर आपको एक नंबर दिया गया है eight five three four eight seven double three six eight. इस नंबर पर मैसेज कर देना कि हाँ I want to join this group.
इस प्रकार का आप मैसेज कर दोगे, वहाँ पे आपको रिप्लाई मिलेगा, पेमेंट का प्रोसेस दिया जाएगा और साथ ही साथ में डेमो वीडियो का लिंक भी दिया जाएगा। आप पूरे डेमो वीडियो को चेक कर सकते हो, देख सकते हो कि भाई इसमें क्या चीज़ें मिल रही हैं मुझे, कैसे मैं उसका उपयोग कर सकता हूँ। देन अपने आप को सेटिस्फाई करने के बाद में जाकर ये इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं। बाकी दोस्तों प्लीज़ मेक श्योर क्या कीजिए, वीडियो पे जो लाइक का बटन है यार उसको प्रेस कर दिया करो। 5000 लाइक्स का हमारा टारगेट है जिसको आप सभी लोग सपोर्ट कर सकते हैं। चलिए आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। अगेन आज के अखबार में पेज नंबर 5 पर ही प्रेजेंट है, GS paper number 2 international relation से आप इसको लिंक कर पाओगे और ये इंटरनेशनल रिलेशन नहीं, स्पेशली इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन से लिंक कर पाओगे। हुआ यह है, जो भारत है दोस्तों वो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की मीटिंग में प्रेजेंट था। जो हमारे डिफेंस सेक्रेटरी हैं गिरिधर जी, उन्होंने यहाँ पर इस शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के इंडियन डेलीगेशन को, इस ग्रुप को लीड किया। और ये जो मीटिंग हुई थी दोस्तों एससीओ की, इसमें इसके जो भी कंट्री मेंबर्स हैं उनके सभी डिफेंस मिनिस्टर्स इस मीटिंग में प्रेजेंट थे, ठीक है। और जब ये मीटिंग चल रही थी, कहाँ पर चल रही थी? कजाकिस्तान में। ध्यान रखिएगा, कजाकिस्तान में एक जगह है अस्थना, वहां पर दोस्तों ये मीटिंग हो रही थी एससीओ की। मीटिंग होते वक्त सभी डिफेंस मिनिस्टर्स जो प्रेजेंट थे उनका कहना यह था कि हमें टेररिज्म को पूरी तरह से ख़त्म करना होगा, आतंकवाद के खिलाफ हमें जीरो टॉलरेंस को बढ़ावा देना होगा कि भाई आतंकवाद हम ज़रा सा भी फेस नहीं करने वाले, ना ज़रा सा झेलेंगे ना ज़रा सा देखने की कोशिश करेंगे, तुरंत यहाँ पे इसको ख़त्म करने को लेकर यह बातचीत की गई इस पर्टिकुलर मीटिंग के अंदर में, ठीक है। दूसरी बात दोस्तों, यहाँ पर इन सभी डिफेंस मिनिस्टर्स ने एक और चीज़ डिस्कस की, भाई हमें क्या करना है, एक आइडिया डेवलप करना है one earth one family one future का। वही सिंपल सा, ये इंडिया पहले से अपनी फिलोसॉफी लेकर चलता है वसुधैव कुटुंबकम की, आपको पता होगा, तो उसके ऊपर भी ये डिस्कशन हुआ। लेकिन बात यह है एग्जाम में कोई भी रोल नहीं है इस आर्टिकल का, तो कहोगे क्यों डिस्कस किया? डिस्कस इसलिए किया ताकि आपको थोड़ा सा शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पता चल जाए, क्योंकि भले ही आर्टिकल का एग्जाम में रोल ना हो, लेकिन जब आप इस पर्टिकुलर आर्टिकल को अपने सिलेबस के साथ में लिंक करोगे तो ये एससीओ एक इंपॉर्टेंट बॉडी की तरह आपको दिखेगा। कहोगे हाँ यार इंपॉर्टेंट है ये, और क्वेश्चन बन चुके हैं यहाँ पे, ठीक है। तो दोस्तों एससीओ की फुल फॉर्म क्या है? शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन एक inter governmental political economical and securitycal group है। कहने का मतलब है एक ऐसा ग्रुप जिसमें जो देश प्रेजेंट हैं अलग अलग, उनकी सरकारें आपस में मिलकर काम कर रही हैं। इस ग्रुप को साल 2001 में बनाया गया था और जब 2001 में बनाया गया था तो इसमें कौन कौन से देश शामिल थे? Kazakhstan, China, Kyrgyzstan, Russia, Uzbekistan and Tajikistan. तो 1 2 3 4 5 6, ये 6 देश ने दोस्तों यहाँ पर मिलकर इस ग्रुप को स्टार्ट किया। इसका जो पहला सम्मेलन हुआ था वो शंघाई में हुआ था, चाइना के अंदर, साल 2001 में। और उस समय पर ये जो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है, इनका मेन मकसद था कि भाई म्यूचुअल सपोर्ट को प्रमोट किया जा सके, यानी जितने भी देश इसमें अवेलेबल हैं, इस ग्रुप में अवेलेबल हैं, आपस में trade, investment, energy, transportation, security को लेकर कोऑपरेट करें, ये मेन मकसद था। एससीओ के जो हेडक्वार्टर है वहाँ पे जो ऑफिशियल लैंग्वेज आज भी यूज़ की जाती है दोस्तों वो रशियन और चाइनीज़ है।
एससीओ का मेन ऑब्जेक्टिव यही था कि जो भी मेंबर कंट्रीज इसके अंदर में प्रेजेंट है उनके रिलेशंस को एस्टेब्लिश किया जा सके, मजबूत किया जा सके। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ और बहुत इंपॉर्टेंट, भाई 2001 में ये ग्रुप नहीं बना था, ध्यान से सुनिएगा। 2001 में जो नाम है इसका वो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन कर दिया गया था, लेकिन उससे पहले से ही ग्रुप ये प्रेजेंट है। उससे पहले यहाँ पर ये जो है शंघाई 5 के नाम से जाना जाया करता था 1996 में। 1996 में केवल इसमें 5 देश हुआ करते थे दोस्तों, तब इसको शंघाई 5 बोलते थे। लेकिन 2001 में डिसाइड किया कि भाई 5 नहीं, इसमें एक और देश ऐड करेंगे, उज़्बेकिस्तान। उज़्बेकिस्तान को जोड़ लिया इन्होंने 2001 में। अब उज़्बेकिस्तान को जोड़कर तो मेंबर तो 6 हो गए, शंघाई 5 कुछ मैच नहीं कर रहा, तो इन्होंने यहाँ पर शंघाई 5 नाम बदल दिया और कर दिया शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। फिर धीरे धीरे करके और मेंबर्स ऐड हुए। साल 2015 में यूएफए रशिया के अंदर अगर आप देखोगे तो एससीओ ने डिसाइड किया कि इंडिया और पाकिस्तान को भी एज अ फुल मेंबर हम इंक्लूड करेंगे, है ना। तो अभी इंक्लूड नहीं किया गया। बाद में दोस्तों अगर आप देखोगे 2017 में यहाँ पर इंडिया पाकिस्तान ऑफिशियली ज्वाइन कर लेते हैं इसको, एससीओ को। तो 2017 में इंडिया पाकिस्तान दोनों साथ में इसके मेंबर बन गए। फिर 2021 में अनाउंस किया गया कि ईरान भी इसका मेंबर बनेगा, फुल मेंबर एससीओ का। तो 6 तो हो गए यहाँ पर 2001 तक, फिर 7-8 ये इंडिया पाकिस्तान हो गए और ईरान 9 हो गए। तो इस तरीके से यहाँ पे दोस्तों मेंबर्स में आप देख पाओगे 9 मेंबर्स इसके हो जाते हैं। फिर इसी के कुछ ऑब्जर्वर कंट्रीज भी हैं, अफगानिस्तान, बेलारूस, मंगोलिया। फिर ये डायलॉग पार्टनर्स हैं। ज़्यादातर जो पूछे जाते हैं वो मेंबर्स ही पूछे जाते हैं कि भाई ये जो मेंबर्स हैं इसमें से ये बताओ, या कुछ कंट्रीज़ के नाम दे दिए जाएंगे और पूछे जाएंगे, इसमें और दूसरे देशों के नाम मिला दिए जाएंगे। फिर आपसे पूछ लेगा कि भाई बताओ इनमें से कौन कौन से देश हैं जो एससीओ के मेंबर्स हैं। तो एससीओ के 9 मेंबर्स के नाम ध्यान रखिएगा, China, India, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Pakistan, Tajikistan, Uzbekistan और ईरान। ईरान को वैसे बोला गया था, अनाउंस किया गया था ईरान भी एक फुल मेंबर बनेगा, तो बट कई सारी जगह पर ईरान को एज अ मेंबर कंसीडर किया जाता है। समझ गए? चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। एक और बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल आज के ही अखबार में पेज नंबर 13 पर यह न्यूज़ आर्टिकल प्रेजेंट है दोस्तों, जिसको आप GS paper number 3 defence and security के साथ में लिंक करोगे, ठीक है। तो ज़ेलेंस्की, ज़ेलेंस्की का नाम सुना होगा, यह है यूक्रेन के प्रेसिडेंट वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की। तो ज़ेलेंस्की ने अभी यूएस के ऊपर में प्रेशर डाला है कि भाई प्लीज़ हमें अमेरिका की जो सबसे बेस्ट मिसाइल डिफेंस सिस्टम है पेट्रियट मिसाइल्स, ये प्रोवाइड कीजिए। हुआ यहाँ पर यह है दोस्तों, आपको पता है यूएसए ही ये वॉर लड़ रहा है रशिया के अगेंस्ट में। हो ये रहा है कि भाई रशिया यूक्रेन का ये युद्ध शुरू हुआ था आज से 2 साल पहले, लगातार वो डिस्प्यूट चलता रहा है, आज भी यहाँ पर वो डिस्प्यूट कम नहीं हुआ है। और यूक्रेन को लगातार सपोर्ट मिला है वेस्टर्न कंट्रीज़ का, स्पेशली यूएसए का। तो अमेरिका ने लगातार भर भर के सपोर्ट किया यूक्रेन को कि लड़ो तुम रशिया से, हम तुम्हारे साथ हैं, हम जो खर्चा आएगा देंगे। और इसी बीच में आप ये इमेजिन करो, अमेरिका ने यूक्रेन के लिए 6 बिलियन यूएस डॉलर्स का एड पैकेज अनाउंस किया।
छः बिलियन, मिलियन भी नहीं, बिलियन डॉलर्स, इतना बड़ा पैकेज कि यूक्रेन को ये अमाउंट मिलेगा। तो भाई यूक्रेन के जो ये प्रेसिडेंट है ज़ेलेंस्की, उनका कहना यह है कि ठीक है आप हमें ये पैकेज दे ही रहे हो तो उसी पैकेज के हिस्से के तौर पर हमें पैट्रियट मिसाइल दे देना, यानी इस पैकेज में इंक्लूड कर लो और हमें पैट्रियट मिसाइल प्लीज़ प्रोवाइड करवाइए। इस पैट्रियट मिसाइल से क्या होगा, हम यूएसए की आने वाली मिसाइल्स को हवा में मार के गिरा सकेंगे। तो ज़ेलेंस्की ने बस अभी मांग की है, देखते हैं यहाँ पर क्या होता है। वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि भाई इस एड पैकेज में पैट्रियट मिसाइल उनको मिलेगी, बट एग्जामिनेशन में ये चीज़ें कोई भी हेल्प नहीं करेंगी, आपको ही पता है, क्योंकि हर एक आर्टिकल को आपने सिलेबस से स्टैटिक डेटा से लिंक करना आना चाहिए। तो ये तो न्यूज़ आपने पढ़ा, बट एग्जाम में ज़रूर से आपसे पैट्रियट मिसाइल के बारे में पूछा जा सकता है। क्या है पैट्रियट मिसाइल? जैसे कई बार टैंक के बारे में, अस्त्रधारिणी के बारे में, डोम के बारे में, है ना, ऐसे कई क्वेश्चंस ऑलरेडी UPSC पूछ चुका है। वेपन्स का भी एक सेक्शन आप कह सकते हो इंपॉर्टेंट माना जाता है डिफेंस के पर्सपेक्टिव से। तो यहाँ पर Patriot air defence missile system क्या है, कैसे वर्क करती है, आओ मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में जानकारी देता हूँ। ये जो पैट्रियट है, जिसका मतलब है phased array tracking radar for intercept on target, इस तरीके की मिसाइल है दोस्तों। आपने आयरन डोम देखा है इसराइल का, कई बार पढ़ा है डिटेल से आयरन डोम के बारे में। वैसे ही ये मिसाइल है दोस्तों यूएसए का, इसका नाम है Patriot air defence missile system. Word आ रहा है डिफेंस मिसाइल सिस्टम। भाई इसका मेन काम क्या है, मान लो ये हमारी टेरिटरी है, है ना, बाहर दुश्मन की मिसाइल आ रही है उड़ती हुई, तो दुश्मन की मिसाइल को हवा में मार के गिराने के लिए पैट्रियट मिसाइल जाता है और जाकर उसको हवा में ख़त्म कर देगा। तो बोला, बोला यह जाता है यूएस की आर्मी का most advance air defence system है ये Patriot air defence missile system. और ये ऑल वेदर है, यानी कि कैसा भी वेदर हो, रात हो, दिन हो, सर्दी हो, गर्मी हो, बरसात हो, हमेशा काम करेगा। Surface to air missile defence system है, नीचे सतह से आसमान वाले मिसाइल को गिराने का काम करता है, यानी काउंटर करता है दुश्मन की मिसाइल्स को। दुश्मन की कोई बैलिस्टिक मिसाइल है, क्रूज मिसाइल है, एडवांस एयरक्राफ्ट है, उनको हवा में मार के गिरा देगा। सवाल यह है, इतना खतरनाक ये डिफेंस मिसाइल सिस्टम किसने डेवलप किया? इसको डेवलप किया गया रेथियॉन के थ्रू। रेथियॉन खुद अमेरिका की यहाँ पर एक मल्टीनेशनल एरोस्पेस कंपनी देखने को मिलती है। अब दोस्तों यूएस का जो ये पैट्रियट डिफेंस सिस्टम है, इसमें चार चीज़ें इंक्लूड की गई हैं। पैट्रियट रडार जो कि डिटेक्ट करता है हाँ भाई खतरा आ रहा है, फिर कमांड एंड कंट्रोल, ये दोनों चीज़ें हैं जो डिस्प्ले करती हैं इस इंफॉर्मेशन, जो रडार से इंफॉर्मेशन आ रही है कि हाँ भाई खतरा है हमारे सामने, तो उसको डिस्प्ले करती हैं, प्रोसेस करती हैं। फिर पैट्रियट लॉन्चर, वो इन्फॉर्मेशन यहाँ तक पहुँचाती है, फिर पैट्रियट लॉन्चर क्या करेगा, दुश्मन के थ्रेट को हवा में मारकर गिरा देगा। समझ गए? तो इस तरीके से यहाँ पर चार चीज़ें हैं, का चार कंपोनेंट्स आप कह सकते हो जो कि इस पैट्रियट एयर डिफेंस सिस्टम में इंक्लूडेड हैं। और ये डिफेंस सिस्टम चाहे क्रूज मिसाइल हो, चाहे बैलिस्टिक मिसाइल हो, चाहे फाइटर जेट हो, चाहे ड्रोन हो, चाहे एयरक्राफ्ट हो, सबको हवा में उड़ाने की ताकत रखता है। ठीक है, समझ गए? तो रडार पहले पकड़ेगा, हाँ भी खतरा आ रहा है सामने से, ये दोनों इन्फॉर्मेशन को प्रोसेस करेंगे, इस तक पहुंचाएंगे। पैट्रियट लॉन्चर जो है वो सीधा क्या करेगा, उस टारगेट को हिट करके आने वाले टारगेट को, आने वाले खतरे को ख़त्म कर देगा। वो खतरा इस एरिया में वो मिसाइल गिर नहीं पाएगा, हवा में ही तबाह हो जाएगा। समझ गए? अब दोस्तों ये जो पर्टिकुलर सिस्टम है इसको आ, सबसे पहली बार यूज़ किया गया था 1991 की गल्फ वॉर में, ठीक है, जहां पे सऊदी अरेबिया, कुवैत, इजराइल को प्रोटेक्ट किया गया था इस मिसाइल का यूज़ करके। बाद में इसी मिसाइल को यूज़ किया गया जो यूएस ने इन्वेजन किया था इराक में 2003 में, वहां पर। फिर यूएस की सर्विस में लंबे समय से ये मिसाइल देखने को मिलती है, लेकिन यूएस की तो मिसाइल है ही, यूएस ने ही तो डेवलप की है, तो यूएस ने कई सारे देशों को यह मिसाइल बेची भी है। तो यूएसए के एलाइड कंट्रीज के पास में भी ये टेक्नोलॉजी आज के समय पर अवेलेबल है, जैसे Germany, Greece, Israel, Japan, Kuwait, Netherland, Saudi Arabia, South Korea, Poland, Sweden, Qatar, United Arab Emirates, Romania, Spain and Taiwan. ये वो कंट्रीज हैं जिनके पास में ये वाली पैट्रियट मिसाइल ऑलरेडी प्रेजेंट है। तो इसके फीचर्स क्या हैं, जैसे मैंने आपको बताया, एक मोबाइल सिस्टम है, इधर से उधर इसको ट्रैवल करवा सकते हो, ले जा सकते हो। इसमें पावरफुल रडार है, कंट्रोल स्टेशन है, पावर जनरेटर है, लॉन्च स्टेशन है और दूसरे सपोर्ट करने के लिए व्हीकल्स प्रेजेंट हैं। ये जो वर्जन है इसका मेन काम है दुश्मन की मिसाइल को हवा में इंटरसेप्ट करना। ये जो मिसाइल है लगभग 24 किलोमीटर तक ऊपर जा सकती है और 160 किलोमीटर तक अपने दूर टारगेट तक जा सकती है। इसका जो ये टारगेट है दोस्तों, यहाँ पे आप कह सकते हो कि ये 50 टारगेट को एकदम से ट्रैक कर सकती है और एक झटके में 50 में से 5 को उड़ा सकती है। तो यानी कई सारे अगर आपने डिप्लॉय कर दिया तो धड़ाधड़ यहाँ पर वो उन मिसाइल्स को हवा में गिरा सकेगी। समझ गए? लेकिन ये जो पैट्रियट बैटरी है दोस्तों, इसके लिए कई सारे लोगों की ज़रूरत चाहिए होती है। लगभग 90 जवान चाहिए होंगे इसको ऑपरेट करने के लिए, इसको मेंटेन करने के लिए। ये थोड़ा सा यहाँ पर इसका एक टिपिकल टास्क आप कह सकते हैं। समझ गए? ये बात हो गई इसके फीचर्स की। चलिए आगे आते हैं, एक और इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल। कई बार एग्जामिनेशन में दोस्तों पूछ लिया जाता है, कई सारे ट्राइब्स को लेकर ऑलरेडी UPSC सवाल पूछ चुका है, जैसे मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, है ना। तो ध्यान से इसको सुनिएगा, इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन के लिए, चाहे वो ओंगे ट्राइब हो, ऐसे कई सारी ट्राइब्स के बारे में क्वेश्चन बन चुका है। तो आज के न्यूज़पेपर में पेज नंबर फोर पर आर्टिकल प्रेजेंट है, जिसको आप जीएस पेपर नंबर टू नहीं, GS paper number one art and culture से लिंक कर पाओ। आज हुआ क्या है ना, पेज नंबर तो सही डले हुए हैं, टैग चेंज नहीं हो पाए, कोई बात नहीं। यहाँ पे दोस्तों आपको दिख रहा है ये आर्टिकल प्रेजेंट है, आ, क्योंकि आज का न्यूज़पेपर में ज़्यादातर इलेक्शन से संबंधित न्यूज़ आर्टिकल्स हैं। जब तक इलेक्शन चलेंगे तब तक हालात कुछ ऐसे ही रहेंगे। तो हुआ क्या है, जगह जगह पर इलेक्शंस हो रहे हैं। तो यहाँ पे जो ब्रू कम्युनिटी है दोस्तों, ब्रू कम्युनिटी के जो मेंबर्स आपको यहाँ पर दिख रहे हैं सामने, ये भी एक स्पेशल पोलिंग सेंटर पर गए, लगभग अगरतला से 170 किलोमीटर की दूरी पर वोटिंग देने के लिए, ठीक है। तो वोटिंग दी है इन्होंने, जिस चक्कर में यहाँ पर जो ब्रू कम्युनिटी है वो आज के समय पर न्यूज़ में आपको देखने को मिल जाती है। चलिए, लेकिन एग्जाम के लिए हमें क्या जानना है, वो जानना है ब्रू ट्राइब के बारे में। ब्रू ट्राइब कई बार न्यूज़ में रह चुकी है, ब्रू ट्राइब को काफ़ी कुछ फेस करना पड़ा है। आपको पता होगा वो वाला बवाल है ना, नॉर्थ ईस्ट के अंदर में ब्रू ट्राइब को जब भगाया गया।
तो वैसे यहाँ पे वो वाला मुद्दा आज हम नहीं पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं कुछ स्पेसिफिक डेटा। तो ब्रू ट्राइब को दोस्तों हम रियांग के नाम से भी जानते हैं। रियांग एक कम्युनिटी है indigenous to the north east, यानी कि जो हमारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं, स्पेशली त्रिपुरा, मिजोरम और असम, इन तीन राज्यों में रहने वाली वहीं की ये ट्राइबल कम्युनिटी है, ब्रू ट्राइब या रियांग ट्राइब आप कह सकते हो। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, त्रिपुरा के अंदर में दोस्तों इस ब्रू ट्राइब को एज अ पीवीटीजी रिकॉग्नाइज किया गया है। Very very important, particularly vulnerable tribal group. PVTG का स्टेटस मिला हुआ है इन्हें त्रिपुरा में, प्लीज इसको नोट डाउन कर लीजिएगा या इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। प्लस ये जो ट्राइबल कम्युनिटी है ये बिलोंग करती है इंडो मंगोलॉइड रेशल स्टॉक को। इनकी जो भाषा है दोस्तों वो मिलते जुलती हैं ऑस्ट्रियो एशियाटिक ग्रुप्स के साथ में, ठीक है। आगे आते हैं, एथनिकली बात करेंगे तो ये पूरी ट्राइबल कम्युनिटी दो अलग अलग वंश में बटी हुई है, दो मेजर क्लान्स में बटी हुई है। एक का नाम है मेस्का और दूसरा का नाम है मुलसुई। दो इनके क्लान्स बटे हुए हैं। इनकी जो भाषा है दोस्तों वो जानी जाती है कोब्रू के नाम से। क्या है? कोब्रू, ठीक है, जिसका एक टोनल इफेक्ट होता है कुकी लैंग्वेज पर, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। अब बात है इनकी ऑक्यूपेशन की, तो अभी भी ये नोमेडिक ट्राइब्स हैं। लार्ज नंबर ऑफ ट्राइब्स जो है दोस्तों अपना जो जीवन है ये आ, कह सकते हो झूम कल्टीवेशन जो हो गया, जगह जगह पर खेती करके उसको फिर हटाकर शिफ्ट कर करके यहाँ पर इस तरीके से अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं। जंगलों से जो यहाँ पर मिल रहा है उसको यहाँ पर इकट्ठा करके उसी से यहाँ पर इनका पूरा का पूरा काम चल रहा है। समझ गए? आगे आते हैं, आत्मा वगैरह में ये बिलीव करते हैं, ठीक है, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। अगर हम रिलीजन की बात करेंगे तो जो ये ब्रू ट्राइब्स हैं दोस्तों ये स्पेशली ज़्यादातर हिंदूज़ हैं, ठीक है, बाय रिलीजन ये हिंदूज़ हैं, लेकिन ज़्यादातर यहाँ पर अगर आप देखोगे अपने देवी देवताओं की पूजा करते हैं, ठीक है, हिंदू फेथ में यहाँ पर बिलीव करते हैं। और ज़्यादातर जो ये रियांग कम्युनिटी के लोग हैं इनमें वैष्णव वैष्णविज्म के ज़्यादातर फॉलोवर्स हैं, विष्णु जी के ज़्यादातर फॉलोवर्स आपको देखने को मिलेंगे जो ज़्यादा मात्रा में यहाँ पर इस ब्रू ट्राइब्स के अंदर में पाए जाते हैं। जो ये ट्राइबल कम्युनिटी है दोस्तों, अगर आप देखोगे ट्रेडिशनली ये एंडोगेमस हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी। अब ये एंडोगेमस क्या होता है? एंडोगेमस यहाँ पर वो कम्युनिटी है जो आ, कह सकते हो कि अपने कम्युनिटी से बाहर किसी दूसरे कम्युनिटी में शादी नहीं करते, ठीक है, does not marry outside their community. तो वही कम्युनिटी से बिलोंग करती है ये पर्टिकुलर ब्रू ट्राइबल कम्युनिटी या रियांग ट्राइबल कम्युनिटी, ठीक है। इनके पास में अपना पूरा एक विलेज काउंसिल होता है, विलेज काउंसिल के एक चीफ होते हैं और उन चीफ को बोला जाता है राय, आर ए आई। ये वो पर्सन है जो इनको मैनेज करते हैं। भाई अगर मान लो इस कम्युनिटी में किसी का डाइवोर्स हो रहा है या किसी विडो की दोबारा से मैरिज हो रही है, है ना, तो बेसिकली यहाँ पर उन चीज़ों की परमिशन का जो सारा का सारा रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो यहाँ पर इन्हीं विलेज काउंसिल चीफ के पास में है, जिनको राय के नाम से हम लोग जानते हैं। आई होप दोस्तों आपको बढ़िया तरीके से ये पूरा का पूरा मामला समझ में आ चुका है। चलिए आगे आते हैं। वैसे हमारे पास में एक और आर्टिकल था यार, वीडियो बट लेट है, इस चक्कर में वो आर्टिकल मैं डिस्कस करूंगा, बट कल डिस्कस करूंगा। कल से आपका न्यूज़पेपर एनालिसिस जल्दी आ जाएगा, बाकी एक शॉर्ट वीडियो भी आपको मिलेगा, है ना, जिससे आपके जो सारा डेटा है, छोटे बड़े आर्टिकल्स, एडिटोरियल्स, हर एक चीज़ यहाँ पे आपकी कवर हो रही होगी।
बाकी दोस्तों आते हैं अपने प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन पर। 2016 का UPSC का ये क्वेश्चन है कि डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर्स अक्सर न्यूज़ में देखने को मिलता है, ये क्या है? तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है, ये एक प्रकार का नॉन गवर्नमेंटल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है। ठीक है, तो कई बार दोस्तों इस प्रकार के क्वेश्चंस बनते रहते हैं, तो मैं इसलिए बोलता हूँ कोई रिपोर्ट है, कौन पब्लिश कर रहा है, कौन सी बॉडी है, इसके बारे में ध्यान रखा करो, अक्सर क्वेश्चन बनते रहते हैं। एनीवे, वीडियो को करते हैं समाप्त और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद। अच्छा, बात आती है एडिटोरियल की, तो आज एडिटोरियल एक भी काम का नहीं है, आप भी अखबार उठा के पढ़ सकते हो, ठीक है, तो उसको आप पूरी तरह से स्किप करो, कोई फ़ायदा नहीं है, आपका टाइम वेस्ट होगा। इससे अच्छा है काम की चीज़ें पढ़ो, जो एग्जाम में रेलेवेंट हो वो चीज़ पढ़ो, ठीक है। चलिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।